हेलो दोस्तों, वेलकम तो दी चैनल पेस्विजीं हाट बाई हाट फ्रेंड्स अभी तक हमने पढ़ा कि हम अपने राइट हैंड से 0 to 9 कैसे काउंटिंग कर सकते हैं आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम अपने दोनों हैंड की हेल्प से 0 to 99 और 10 to 99 कैसे काउंटिंग कर सकते हैं तक हमने देखा कि हम अपने राइट हैंड की हेल्प से 0 to 9 काउंटिंग कैसे करते हैं और आपको ये भी पता है कि हमारी right hand में सारी fingers की क्या value है अब हम देखते हैं कि हमारे left hand में इन fingers की क्या value है अब हमें close करेंगे और अपनी index finger निकालेंगे इस hand में सारी fingers की value होगी 10 इस fingers की value होगी 10 तो index finger है index finger की value होगी 10 middle finger की value होगी 10 ring finger की value होगी 10 और pinky finger की value भी होगी 10 अब इस चारो fingers को close कर गएंगे thumb open करेंगे तो thumb की value होगी 50 I hope आपको समझाया होगा एक बार और हम इसे दोर आते हैं repeat करते हैं thumb की value है 50 index finger की value है 10 middle finger 10 ring finger 10 pinky finger 10 अब हम देखते हैं कि हम इसमें कैसे counting करते हैं 50 plus 10 60 plus 10 70 plus 10 80 plus 10 90 अब हम अपनी दोनों hands में counting करके देखते हैं कि हम कैसे 99 तक counting कर सकते हैं so friends 10 10 plus 1 11 10 plus 2 12 13 14 और इसे close किया thumb open किया तो 15 5 plus 1 6 means 10 10 plus 6 16 17 18 9 10 10 plus 10 20 then 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 49 49 Then ये चारों ये चारों फिंगर्स करेंगे थम ओपन करेंगे तो थम की वैल्यू है 50 50 51 52 53 54 55 55 55 56 57 58 59 59 59 ओके तो फ्रेंड्स ऐसे ही हम टोटल 90 तक 99 तक काउंट कर सकते हैं अपनी दोनों हैंड्स की हैप से आप भी ट्राइ करें तो फ्रेंड्स यहां हमने कुछ प्रेस्टेंस लिए हैं इसे हम सौल करके देखते हैं 20 10 50 11 20 20 के लिए क्या करना होगा हमें अपनी लेप्ट हैंड की फिंगर्स ओपन करनी होगी 10 प्लस 10 20 दें 10 प्लस 10 दें 50 50 के लिए हमारे पास में क्या है थम थम की वैली क्या है 50 तो हम थम ओपन करेंगे 50 प्लस 11 तो 11 करने के लिए क्या करना होगा हमें अब हमें से count करते हैं, क्या value हुई, 50, 60, 70, 80, 90, and ये 1, 91, तो इस question का answer होगा, 91, I hope आपको ये समझाया होगा, next question लेते हैं, 10 plus 11 plus 50 plus 51, 10 के लिए हमें अपनी left hand की finger open करनी होगी, 10 plus 11, 10 plus 11 करने के लिए हमें right hand की one finger open करनी होगी, plus 15, 15 के लिए 10 plus 5, 5 हमारे right hand में thumb की value होती है, तो 5, then 51, तो 50 हमारी left hand में thumb की value होती है, 50, and 1, one के लिए एक finger open करनी होगी, तो ये होगा हमारा 51, अब हम इसे count करते हैं, 50, 60, 70, 80, 85, 86, 87, तो इसका answer होगा, 87, next question है दोस्तो, 17 plus 11 plus 10, तो 70 करने के लिए left hand में thumb की value है 50, plus 10, 60, plus 10, 17, then है 11, 11 करने के लिए 10 plus 1, 11, then है 10, 10 के लिए left hand की finger open करनी होगी, 10, total count करेंगी कितने हुए, 50, 60, 70, 80, 90, and ये 1, 91, तो इसका answer होगा, 91, 38, 51, 10, 38, 10, 20, 38, 5, 6, 7, 8, then है 51, 50, 1, then है 10, 10, total, दोनों hand की fingers हमारी open होगी, count कर लेते, 50, 60, 70, 80, 90, 95, 96, 97, 98, 99, total होगे 99,